जैशी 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 मैं हूँ इसरो संद्या सक्सरा स्वागत करती हूँ आपकी यूट्टीब में आपके अपने यूट्टीब चैनल मालक्षी जोतिश अधात्मिंग में अब हम बात कर रहे हैं अपनी कुंडली की तो सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी वालों की मेश स्वास आपका थोड़ा सा बालनस रहेगा बहुत जज़दा अच्छा भी नहीं बहुत खराब भी नहीं तन संबतिके महिं Sleepy परिवार आपका अच्छा रहेगा प्रेम सो मंद अच्छी उसको थोड़ा बच्बूत मदद कर देंगे एक से आपका बजबूत रहेगा शुकर। अब हम बात करते हैं मितुनराशी वालों की, मितुनराशी वालों आपका स्वस्त उत्तम रहेगा, अच्छा रहेगा, लेकिन दंसंपती के मामले में थोड़ा सा डाउन जाएगा, उतार चड़ा आपके साथ, परवार में थोड़ी पर खटर पटर हो सकती है, लेकिन प्रीम स मितुनराशी वालों बुद्ध आपका भागे का मालिक होता है, और इसलिए आप हरा फिरोजी रंगधान कीजिए, साथ में आपका आठ नंबर इस समयल लकी बना हुआ है, अब हम बात करते हैं, नेक्स राशी वो है करकराशी, करकराशी वालों आपका स्वस्त उत्तम नही होंगे बहुत जादा, लेकिन वेवसाय अच्छा रहेगा, भाग जीवन भी बैलन्स रहेगा, यानि कि आपका जीवन हंडर्ड और सेवन्टी, यानि खड़े मिटे के साथ चलेगा, तो क्या करना है आपको, करकराशी वालों, यहू और गोड जो है गाएं को खिलाना शु तो सिंग राशी वालों, आपका स्वास अच्छा मजबूत रहेगा, धन संबत्ती के मामल में थोड़ असा डाउन जा सकता है, परिवार में किसी बात को लेकि कलिश कला हो सकती है, परिण समन अच्छे है, वाई जीवन भी अच्छा है, और आपका वेवसाय भी अच्छा ह कुल मेला के दूसरों के वेश से आप टेंशन में आएंगे, और थोड़ा सा आपको ऊपर कॉंफिडेंस रहता है, आतुशाद बहुत जाता रहता है तो थोड़ा सा ध्यान रखेगा, आपके लिए क्या अच्छा है, आपके लिए एक नंबर शुब है, लाल रंग आपको प्रियोक करना चाहिए, लेकिन आपको गुसा बहुत जल्दे आता है, आप आतुशाद जादा होता है, तो आप सफेद रंग का प्रियोक कीजे, लेकिन लाल रंग आपके लिए लगकी है, सफेद रंग का ध्यान रखेगे, पहनिए, आपको क्या करना है, आपको चंदमा क करने हैं यानि कि चंदमा को अर्दी दीजिए ओम सोमायनमा का जाब कीजिए या उससे भी अच्छा है कि भावान शिव की पूजा रातना कीजिए निश्वीत रूप से इससे आपको लाब मिलेगा नेक्स नमबर पर आते हैं कने राशी की बात करेंगे कने राशी वालो आप का समय बढ़िया है आपको क्या करना है आपको यदी बताऊंगी कि नौ नमबर आपके लिए लखी रहेगा लाल रंग का पर्योग करना चाहिए और आपको क्या करना चाहिए भगवान मंगल यानि की जो हमारे प्रभू है हरुमान जी उनका ध्यान पूजा पाट करेंगे निश्वी दूरुप से आपके लिए अच्छा रहेगा अब हम बात करते हैं तूला राशी वालो की तूला राशी वालो आपका सौस्त तोड़ सा डाउन हो सकता है तोड़ सा बीमार रह सकते हैं दन संपति की मामले आप लखी रहेंगे परिवारी भी आपका अच्छा रह परिवार अच्छा है अपके बात कर लेते हैं ऐसे लिए थोड़ सी दिख्कत हैं तो व्रशी वालो की तो राशी वालो को सौस अच्छा है दन संपति परिवार बी अच्छा है प्रेम संबन्द भी आपके वसाई में थोड़ी से दिक्कते है साथ में आपका भाई जीवन भी अच्छा है किसी पे जल्दी से विशास मत करो कोई भी काम करने से पहले सोच समझे काम करो विश्विक राशी यह कैसी राशी है जिससे जो कभी किसी राशी से इंडरती सब पे बड़ी जल्दी कंटूर कर लेती है ठीक है तो आपको क्या करना है आपको पाये के रुपे भगवान शिव के बारा नामों का जाब करना चाहिए लाल रंग आपके लिए शुभ है और चार नंबर आपके लिए लखी रहेगा थोड़ा सा आपको वानी पे कंट्रोल करना चाहिए अब हम बात करते हैं धनुराशी वालो की तो धनुराशी वालो आपको स्वास अच्छा रहेगा उत्तम रहेगा धन संपत्ति आपके बस बनी रहेगी परिवार का सुख आपको मिलेगा प्रेम संबन थोड़ ज़र डाउन जाएंगे विवसाई आपका अच्छा रहेगा और वेवाई जीवन भी आपका खटा मिठा रहेगा बहुत अच्छा भी नहीं बहुत खराब भी नहीं ताल मिल से बरावा है तिन उतार शड़ाव के साथ तो आपको क्या करना है मातालक्षमी की सेवा पूजा पार्ट करेंगे तो निश्यत रुप से आपको लाँ मिलेगा धन राशी वालो एक नमबर आपके लखी रहेगा और लाल रंका धारन करेंगे तो थोड़ा आतविशास बना रहेगा आपको और ये आपके जियों में शुबता लाएगा निश्यत रुप से बना राशी वालो की तो मकर राशी वालो स्वास अपका अच्छा है धन सबत्ती के मामले में आपको बहुत अच्छा भी नहीं है बहुत खराब भी नहीं है यानि कि थोड़ा बहुत बैलेंस बना रहेगा आपका परिवार का सुख आपको मिलेगा प्रेम समन बहुत अच्छे नहीं है वेबसाइब भी बहुत अच्छा नहीं है वेजियों में भी थोड़ी बहुत दिक्कत है बैलेंस रहेगा आपका टाइम इस समय ना बहुत अच्छा ना बहुत खराब मगर राशी वालो और आपको खुद से इसको थोड़ा सा बैलेंस बना रहेगा कैसे पनाएंगे गुसा नहीं करना है अनव शक्तनाव नहीं पालना है किसी से बहस ना करें आपका जो राशी का मालिक वैसे होते हैं शनिदेब तो थोड रंग एक रहेगा मरून या काला रंग आप पहन सकते हैं याकर शुभ है अब हम बात करेंगे नेक्स राशी कुम्बराशी के वारे में तो खुम्बराशी वालो आपका स्वस्त बढ़िया रहेगा उत्तम रहेगा इसमें कोई दिक्कत नहीं है धनसंब्ती भी आपके बश परिवार में आपको थोड़ा सा दिग्कत आ सकते हैं प्रेंच संबन्ध में भी आपको थोड़ा दिग्कत आ सकती है और में साइब हम आपको 27 जीवन उसमें भी आपका थोड़わかते हैं कुल मिलागे मैं कहुंगे कि स्वास्तों बहुत अच्छा है अप धन्सब्पती पेची है लेकिन परिवार में खटपट है प्रेम सम्मंद 50-50 के रिशु में अपका 50-50 के रिशु में है और आपका वहिग जी उन भी 50-50 के रिशु में बहुत बुरा भी नहीं है शनी के जो अपने दिन को खुशनमा बनाने के लिए मांसिक तनाव और जहनजोटों से दूर रहना चाहिए ज्यादा किसे बोलो मत क्योंकि जब आपको लगता है कि टाइम आपके अगेंस्ट है तो शांती रहो चुप रहो तो ज्यादा अच्छा रहता है क्या कर सकते हैं आप वही ब अपने दिन को खुशनमा बनाने का जाप किजेगा इससे आपको निश्य दूरुप से ला मिलेगा थोड़ सी गाए की सेवा और शी किजेगा अब हमार राते हैं सबसे आखरी में हमारी पारिय राशी है जो है मीन राशी मीन राशी आपको स्वस्त थोड़ा सा डाउन रसक अपने डाउन के साथ हो सकता है आपका धन संबत्ती बना रहेगा पैसा आएगा जाएगा काम होती रहेंगे परवार में किससे कलेश हो सकता है कला हो सकती है उसको आपको ध्यान रखना है और प्रेम संद आपके पढ़िया रहेंगे मजबूत रहेंगे वेवसाय भी आपक अपने मन को जितना आप जड़ा शांत रह सकते हैं उता शांत रखिए भगवान शिव का ध्यान कीजिए ओम सोम सुमाय नमा का नमस्षवाय का जाप करेंगे तो लाब होगा भगवान शिव की अरादना कीजिए पूजा पाट कीजिए शिरलिंग पे जल चड़ाने से भी नि आज का दिन आप सभी के लिए शुप हो मंगल में हो इसी कामना के साथ मैं अचारे संद्य सक्सना अब आप से जाद लूंगी आपका दिन शुप हो शुक्रिया धन्यवाद